आज हम बात करेंगे भेरो मुद्रा पर बगवान संकर के भेरो रूप पे इसका नाम भेरो मुद्रा पड़ा है भेरो मुद्रा करने की विदीव इस मुद्रा का अभ्यास बहुत ही सरल्व आसान है भेरो मुद्रा को कहीं भी और कभी भी किया जा सकता है सबसे पहले त्यान के किसी आसन में आराम से बेड़ जाईए जो भी आपको आसाल लगे अपने सरीर को सिधा रखे दोनों हाथों को गोध में रखे आखों को बंद कर ले दाइने हाथ को बाए हाथ के उपर रखे दोनों हाथे ले उपर की और हो दाइने हाथ को उपर रखें तो ये भेरवे मुद्रा बनती है। इसी परकार अगर आप अपने बाया हाथ को उपर रखते हैं तो इसे भेरवी मुद्रा बनती है। योग मुद्रा में भेरु मुद्रा एक बहुत ही सकती साली मुद्रा है। इस मुद्रा की अभ्यास से कई लाव होते हैं, आपने देखा होगा मात्मा भूद्ध बगवान संकर अनुमान जी को बेरो मुद्रा में, बेरो मुद्रा का हमारे सरीर और मस्तिक पर कापी अच्छा परभाव परता है, बगवान संकर का ही एक रूप बेरो है, और मता पारवती का बेरो है, महिला और के उपर बहुत गहरा असर करती है बेरू मुद्रा एक परकार की सक्ती और उब्जा का सोत्र है बेरू मुद्रा दिमाग के भी संतुलन बनाए रखती है यह मुद्रा व्यक्ति में चेतना का विकास करती है बेरू मुद्रा का नियमे तब्यास करने से आतम बोद होता है इस की कमी हो तो उसे बेरों मुद्रा का नियमे तरब्यास करना चाहिए। ज्यान के साथ बेरों मुद्रा का अभ्यास करने से अत्यंत लाप राफ्त होता है। बेरों मुद्रा को करने से सरीर को कई तरह के फायदे होते हैं। ये दिल और दिमाग को सांथ रखने में मदद करती ह इसे एका करता वरती है, यादास को बिढ़ाने में पाइदे मद होती है बेरुमुद्रा को करने से व्यक्ति को मांसिक साम्ती मिलती है कि नियमे तेभिया से DaIBETES और ताइरेड में आराम मिलता है बेरुमुद्रा सिर्धाद को ठीख करने में भी मदरकार होती है मोठापे को कम करने के लिए भी बेरू मुद्रा की जासी है ये निंद्रा की समझेशा को दूर करने में मदद करती है बेरू मुद्रा से मानसिक तर्णाव दूर होता है युक्ति को सांती मिलती है इस मुद्रा से हमारे अपने राइट और लेट ब्रेन में संत्रूल बढ़ारेने के लिए करते हैं इसे हमारा चित सांत रहने में मदद होती है अगर आपका मन बहुत चंचल है तो इस मुद्रा को अवशे करे इस मुद्रा से आपकी एका करता हो और फोकस बढ़ाने में बहुत मदद होगी धन्यवाद